आपकी त्वचा को युवा बनाए रखने के लिए और जुर्यों से मुक्त रखने के लिए संस्क्रीन का नियमित रूप से उप्योग बहुत महत्वपूर्ण है सूरे की हानिका रख युवी किर्णे त्वचा को नुकसान पहुचाती हैं जिससे दाग और भूरे रंके धब्बे हो जाते हैं शोद करताओं ने सुझाव दिया है कि सूरे की किर्णों के अत्यधिक संपर्ख से त्वचा का कैंसर भी हो सकता है इसलिए महिलाओं के लिए सबसे अच्छी ब्यूटी टिप में से एक है संस्क्रीन 45 से अधिक SPF के साथ को लगा कर ही बाहर निकलें आप चीनी के दानों को प्रकृतिक स्क्रब की तरह इस्तिमाल कर सकते हैं आप दालचीनी या जाइफल के दानों को स्क्रब के रूप में भी इस्तिमाल कर सकते हैं घर का बना स्क्रब रासाइनेक मुक्त ताजा और सौ प्रतिशत प्रकृतिक है यदि आप एक समान अनुपात में ओट्स और संत्रे के छिलके के पाउडर के साथ खूबसूरत दिखने वाली त्वचा चाहते हैं तो इसमें एक टेबल स्पून शेहद मिलाएं और इस स्क्रब को अपने चेहरे पर लगा ली कुछ मिंटों के लिए हलके हाथ से मालिश करें और फिर ठंडे पानी से धोलें हलके हाथ से पोचें और थोड़ा मॉइस्चराइजर लगा लें क्यूटिकल्स की ठीक से देख भाल की जानी चाहिए वे आपके नाखुनों को मजबूती और सुरक्षा प्रदान करते हैं यदि आपके पास स्वस्थ क्यूटिकल्स नहीं हैं, तो आपको शिकायत नहीं करनी चाहिए कि क्यों आपके नाखुन तेजी से नहीं बढ़ते हैं। क्यूटिकल्स नाकुनों को बहुत आवश्यक शक्ति प्रदान करते हैं। आपको उन्हें पूरी तरह से हटाना नहीं चाहिए। फंगल संक्रमन से बचने के लिए आपको उन्हें साफ रखने की आवश्यक्ता है। और साथ ही आपको उन्हें केवल क्यूटिकल पुशर या और इन्स्टिक के साथ वोपिस धकेलने की आवश्यक्ता है। आपको हमेशा अपनी आईब्रो को सुन्दर बना के रखना चाहिए। यह ना केवल आपके चेहरे के लुक को बढ़ाता है बलकि आपके चेहरे को और भी निखार देता है। अपनी आईब्रो की प्रकृतिक रेखा के बाहर निकलते वे बालों को दूर करने के लिए चिम्टी का उप्योग करें या आप आईब्रो को पारलर में भी आकार दे सकती हैं। शेहत दूद और ताज़ा निबू के रसमे से प्रतियक में एक बड़ा चमच मिला कर अपना खुद का होममेट फेस पैक कुछ समय के लिए छोड़ दें और फिर पानी से धोलें। ग्लोइंग स्केन पानी के लिए इस उपाय को दस से पंदरा दिन तक रोजाना इस्तिमाल करना चाहिए। डार सरकल महिलाओं के लिए बुरे सपने की तरह है। आप सौभाविक रूप से काले घिरों से छुटका पासकते हैं यदि आप अपनी आखों के ऊपर ठंडे आलू के दो टुकडे या खीरे के स्लाइस के साथ एक छोटी जप की लेते हैं। लेकिन इसे सब्ता में कम से कम पांच बार समर्पित रूप से पालन करने की आवशक्ता है। प्राकृतिक रूप से काले घिरे से सूस करें। अपने नाखुनों के लिए एक अच्छे टॉप कोट का इस्तिमाल करना कभी न भूलें। यह आपके नाखुनों को लंबे समय तक टिकने में मदद करेगा और चमक भी प्रदान करेगा। अपनी महंगी नेल पॉलिश पर पारदर्शी टॉप कोट लगाने से आप छिलने से बचा सकते हैं। आप अपने बालों में एक ताजा नीबू का रस लगा सकते हैं और धूप में बैठ सकते हैं। यह स्वभाविक रूप से आपके बालों को हलका करेगा। यह मैलाओं के लिए एक सबसे लोग प्रिये और प्रभावी सौंदर्रे टिप है औ और इसका पालन करना आसान है।